केंद्रीय मंत्रियों और किसान नेताओं के बीच रविवार शाम को चंडीगढ़ में चौथे दौर की बातचीत एक सकारात्मक माहौल में हुई। बैठक के बाद मीडिया से बात करते हुए केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि किसान नेताओं के साथ सकारात्मक चर्चा और विस्तृत चर्चा हुई। ये बातचीत ऐसे समय में हुई जब हजारों प्रदर्शनकारी किसान पंजाब हरियाणा सीमा पर डेरा डाले हुए हैं। केंद्र की तरफ से तीन मंत्री, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री अर्जुन मुंडा, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल और गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय किसानों संग बैठक में शामिल हुए। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि सरकार चार फसलों पर पाँच साल के लिए MSP देने को तैयार है। किसानों को पाँच साल के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सरकारी एजेंसियों द्वारा दालों, मक्का और कपास की फसलों की खरीद का प्रस्ताव दिया है। एनसीसीएफ और नाफेड जैसी सहकारी समितियां उन किसानों के साथ अनुबंध करेंगी जो अरहर दाल, उड़द दाल, मसूर दाल या मक्का उगाते हैं। अगले पाँच वर्षों तक उनकी फसल MSP पर खरीदी जाएगी और खरीद की मात्रा पर कोई सीमा नहीं होगी, यानी अनलिमिटेड होगी और इसके लिए एक पोर्टल विकसित किया जाएगा। सरकार का मानना है कि अलग अलग फसलों के उत्पादन से पंजाब की खेती बचेगी, भूजल स्तर में सुधार होगा और भूमि को बंजर होने से बचाया जाएगा, जिस पर पहले से ही खतरा मंडरा रहा है। इस पर किसान नेताओं ने कहा है कि वे अगले दो दिन में अपने मंचों पर सरकार के प्रस्ताव पर चर्चा करेंगे और उसके बाद भविष्य की योजना तय करेंगे। केंद्र के प्रस्ताव पर किसान नेता सरवन सिंह पंधेर ने कहा, हम 19-20 फरवरी को अपने मंचों पर चर्चा करेंगे और इस बारे में विशेषज्ञों की राय लेंगे और उसके अनुसार निर्णय लेंगे। पंधेर ने कहा, कर्ज माफी और अन्य मांगों पर चर्चा लंबित है और हमें उम्मीद है कि अगले दो दिनों में इनका समाधान हो जाएगा। उन्होंने कहा कि दिल्ली चलो मार्च फिलहाल रुका हुआ है, लेकिन 21 फरवरी को सुबह 11 बजे से शुरू होगा। सभी मुद्दे नहीं सुलझे। केंद्रीय मंत्रियों और किसान नेताओं की इससे पहले 8, 12 और 15 फरवरी को मुलाकात हुई थी, लेकिन बातचीत बेनतीजा रही। पंजाब के प्रदर्शनकारी किसान 13 फरवरी से हरियाणा पंजाब सीमा पर शंभू और खनौरी बिंदुओं पर डेरा डाले हुए हैं, जब उनके दिल्ली चलो मार्च को पुलिस ने रोका हुआ है। अब आपको बताते हैं कि क्या है किसानों की मांगे। दरअसल इस बार के आंदोलन का नेतृत्व संयुक्त किसान मोर्चा और किसान मजदूर मोर्चा कर रहे हैं। किसानों की जो मांगे हैं उनमें से पहली मांग है कि MSP की कानून गारंटी होनी चाहिए और दूसरा स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों को लागू करना, साथ ही किसानों और खेतों में काम करने वाले मजदूरों के लिए पेंशन और कृषि ऋण माफी के साथ बिजली दरों में कोई बढ़ोतरी नहीं होनी चाहिए। साथ में 2021 के लखीमपुर खीरी की हिंसा पीड़ितों के लिए न्याय की मांग की गई है और इसके साथ भूमि अधिग्रहण अधिनियम 2013 की बहाली और 2020-21 में हुए किसान आंदोलन के दौरान मारे गए किसानों के परिवारों को मुआवजा मिले। तो ये मांगे लेकर किसान अड़े हुए हैं।
जहां पर चौथे दौर की वार्ता से पहले एसकेएम ने घोषणा की कि वह केंद्र पर अपनी मांगे मनाने के लिए दबाव बनाने के लिए मंगलवार से अगले तीन दिन तक पंजाब में भाजपा नेताओं के आवासों का घेराव करेंगे। एसकेएम के नेता बलबीर सिंह राजेवाल ने कहा है कि वे मंगलवार से गुरुवार तक सांसदों, विधायकों और जिला अध्यक्षों सहित पंजाब भाजपा नेताओं के आवासों के सामने विरोध प्रदर्शन करेंगे। लुधियाना में एसकेएम नेताओं की एक बैठक के बाद पत्रकारों से बातचीत करते हुए राजेवाल ने कहा है कि यह भी निर्णय लिया गया है कि वे राज्य के सभी टोल बैरियरों पर विरोध प्रदर्शन करेंगे और उन्हें 20 से 22 फरवरी तक सभी यात्रियों के लिए इसे फ्री कर दिया जाएगा। अब बैठक के बाद उन्होंने कहा है कि एसकेएम MSP के लिए स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट में अनुशासित सी टू प्लस पचास प्रतिशत फॉर्मूले से कम कुछ भी नहीं स्वीकार करेगा। इससे पहले किसान नेता जगजीत सिंह दल्लेवाला ने कहा कि केंद्र सरकार को देरी नहीं करनी चाहिए और लोकसभा चुनाव के लिए आदर्श आचार संहिता लागू होने से पहले किसानों की मांगों को स्वीकार कर लेना चाहिए। उन्होंने कहा है कि अगर सरकार सोचती है कि वह आदर्श आचार आचार संहिता लागू होने तक बैठकें ही करती रहेगी और फिर कहती है कि वह कुछ नहीं कर सकती क्योंकि आचार संहिता लागू है, तो किसान वापस नहीं लौटने वाले। उन्होंने कहा, आदर्श आचार संहिता लागू होने से पहले सरकार को हमारी मांगों का समाधान ढूंढना चाहिए। Bureau report, market times TV.